Hello dear students, very good afternoon to all of you. तो शुरू करते हैं आज का हमारा लेक्चर। तो आप सभी का एक डाउट रहता है कि किसी भी सिस्टम में जब हम coordination complexes की हम बात करेंगे तो वहाँ पे हमारे पास जो है वो unpaired electron निकालते हैं, या हम कोई मेटल आयन की बात करते हैं तो हम बोलते हैं कि वो पैरामैग्नेटिक होता है या डायमैग्नेटिक होता है, ठीक है। आप कोई कम्प्लेक्स लिखते हो, आप उसके बारे में बोलते हैं कि इसकी magneticmoment जो है हमारे पास ये वैल्यूज़ आती है, इसकी magneticmoment जीरो रहती है, तो मतलब वहाँ से हम बताते हैं कि पैरामैग्नेटिक है, डायमैग्नेटिक है, डायमैग्नेटिक complex है हमारे पास। तो इनमें आपके पास सभी का मेन टॉपिक ये रहता है कि हमारे पास जो है वो अगर, अ, magneticmoment कोई complex शो कर रहा है तो डेफ-, अ, डिफ-, अ, डेफिनेटली वहाँ पे unpaired electrons होंगे, ठीक है। अगर वो magneticmoment नहीं शो कर रहा है तो that means वो आपके पास complex जो है डायमैग्नेटिक होगा, तो वहाँ पे आपके पास number of unpaired electron जो है वो जीरो रहेंगे। तो ये unpaired electrons जो है वो किस तरह से निकाले जाते हैं, ठीक है। तो आज इस टॉपिक के अंदर जो है हम किस तरह से आपके unpaired electron निकालेंगे इनके बारे में सीखेंगे। तो आप में से कुछ एक बच्चों का ये डाउट भी था कि how to calculate the number of unpaired electron, जिसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ आज आपके पास, ठीक है। सो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और फ्यूचर में आप जब भी कोई एग्ज़ाम दोगे वहाँ के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, क्योंकि unpaired electrons जो है यहाँ से हमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है, तो किस तरह से निकालते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ सीखना बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। That is जो आज का हमारा टॉपिक होगा, to calculate the number of unpaired electrons, ठीक है। कोऑर्डिनेशन सिस्टम्स के अंदर जो है हम आपके unpaired electrons जो है उनको निकालेंगे, to calculate number of unpaired electrons. तो number of unpaired electron निकालना मतलब हमारे पास आप इसको बोल सकते हैं कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ जो है उसको स्टडी करना, ठीक है। Unpaired electrons का मतलब क्या है आपके पास, टू स्टडी, इसका मतलब हमारे पास ये है to study the magnetic properties, to study the magnetic properties of the complexes, ठीक है, ऑफ the complexes, ठीक है। मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करना complexes की, तो ये आपके पास जो है एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन रहती है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की हमारे पास, जिसके थ्रू जो है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ जो होती है वो coordination complexes के अंदर जो है वो स्टडी कर पाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है हमारे लिए, क्योंकि, अ, जो आपकी एक ब्रांच होती है मैग्नेटो Chemistry वो टोटली यहीं, यहीं से निकल के आती है कि आपके पास कितने unpaired electrons हैं, वहीं से हम इसके बारे में स्टडी कर पाते हैं कि डायमैग्नेटिज्म, पैरामैग्नेटिज्म हमारे पास किस तरह से रहता है, वहाँ पे टेम्परे-, टेम्परेचर डिपेंडेंस, इन सब चीज़ों को जो हम उस मैग्नेटो Chemistry के अंदर जो है वो स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे तो हम ये सीखेंगे कि हमारे पास unpaired electrons जो है वो किस तरह से कैलकुलेट किए जाएंगे coordination complexes के अंदर। तो देखिए मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ का मतलब क्या है कि हमारे पास दो तरह के complexes होते हैं। वन is either आप सभी को पता है that is diamagnetic, पहला जो हमारा कम्प्लेक्स होता है डायमैग्नेटिक, सेकंड जो होता है हमारा that is your paramagnetic. Paramagnetic को कौन सा सब्सटेंस होगा हमारे पास विच कंटेन्स unpaired electrons, तो वो वाला सब्सटेंस जिसके अंदर unpaired electrons होंगे वो पैरामैग्नेटिक होगा, और जिसके अंदर हमारे पास unpaired electrons ना हो, ठीक है, no unpaired electrons which are repelled by the magnetic field, ठीक है, उसको हम डायमैग्नेटिक सब्सटेंस बोलते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने जितना भी स्टडी किया हुआ है, यहाँ से आपके पास कुछ एक चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि हमारे पास जो लीगेंड्स होते हैं ना, ठीक है, वो दो तरह के होते हैं, ठीक है। लीगेंड्स हमारे पास कितने तरह के होंगे यहाँ पे, दो तरह के होंगे। इसको मैंने आपके पास वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अंदर भी करवाया था, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अंदर भी मैंने आपको करवाया, और इस चीज़ को हम स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के अंदर भी हमने स्टडी किया है, ठीक है। तो लीगेंड्स जो है हमारे पास दो तरह के होंगे, one is your weak field, other is your strong field, ठीक है। एक होगा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड और एक होगा आपका, आपका वीक फील्ड लिगेंड। तो वीक फील्ड लिगेंड कौन से लिगेंड्स होते हैं आपके पास, ऐसे लिगेंड्स जो कि आपके पास क्या करते हैं, जो पेयरिंग करते हैं कि नहीं करते हैं, ठीक है। तो सोचो क्या करते हैं हमारे पास ये ऐसे लिगेंड्स हमारे पास जो कि आपके पास इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं करते हैं, ठीक है। ऐसे लिगेंड जो कि इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग नहीं करते हैं, ठीक है। वहाँ पे हमारे पास क्या होता है, जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग होती है हमारे पास, this is lesser than the pairing energy, ठीक है। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग हमारे पास कम होती है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं आपके पास, electrons will not pair up, ठीक है। और कंसिक्वेंटली हमारे जो कम्प्लेक्सेस बनते हैं, जो हमारे कम्प्लेक्सेस होंगे, they will be your high spin complexes. Complexes कैसे बन के आएंगे, हाई स्पिन कम्प्लेक्सेस बन के आएंगे। और ये चीज़ तो आपको मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ मैं crystal field splitting in octahedral and tetrahedral complexes के अंदर, कि अगर हमारे पास crystal field splitting energy difference कम होगा तो डेफिनेटली इलेक्ट्रॉन्स जो है वो लोअर एनर्जी लेवल के बाद जो है हाई एनर्जी लेवल के अंदर जा सकते हैं, क्योंकि आपके पास एनर्जी डिफरेंस कम है, तो आपके पास कम एनर्जी से जो है वो कम एनर्जी लगेगी उनको प्रमोट करने के लिए, तो आसानी से ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। और स्ट्रॉन्ग फील्ड हमारे पास लिगेंड्स क्या होते हैं, ऐसे लिगेंड जिनके लिए हमारे पास क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग जो होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि अब इलेक्ट्रॉन्स जो है उनको ज़्यादा एनर्जी चाहिए, तो इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे, they will pair up, ठीक है, electron will pair up. Electrons क्या करेंगे, पेयर अप कर जाएंगे, और कंसिक्वेंटली हमारे कम्प्लेक्सेस कैसे बनेंगे, we will get our low spin complexes, ठीक है। और मैंने आपको साथ में एक चीज़ और बताई थी कि जब इलेक्ट्रॉन्स पेयर अप होना स्टार्ट हो जाएंगे तो हमारे पास unpaired electron जो होंगे वो आपके पास कम होना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स पेयर अप हो रहे हैं। तो that means हमारे पास जितने भी unpaired electrons होंगे वो सारे के सारे जो है पेयर एक ऑर्बिटल के अंदर जो है दो दो इलेक्ट्रॉन आना स्टार्ट हो जाएंगे। इसकी वजह से हमारे पास जो unpaired electrons की जो संख्या होगी वो आपके पास कम होना शुरू हो जाएगी।
लेकिन अगर हमारे पास हाई स्पिन कम्प्लेक्सेस होंगे तो वहाँ पे unpaired electrons जो है वो ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो आइए स्टडी करते हैं कि क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की मदद से हम किस तरह से जो है आपके पास कम्प्लेक्सेस को स्टडी कर पाएंगे कि वो आपके पास पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक है। तो एग्जाम्पल के तौर के ऊपर, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं आपके पास कम्प्लेक्स लेने जा रहा हूँ। सपोज कि मेरे पास कम्प्लेक्स है, अ, चलो पहले मैं सिंपल कॉन्फ़िगरेशन लिखता हूँ। मान लो we have D one configuration, ठीक है, डी वन कन्फिग्रेशन है तो आप सभी को पता ही है, अ, दो तरह के हमारे एनवायरनमेंट होंगे। एक तो है मेरा octahedral, ठीक है, एक है मेरा tetrahedral, ठीक है। तो number of unpaired electrons octahedral के अंदर कितने आएंगे, एक इलेक्ट्रॉन है, एक ही आएगा। tetrahedral में है, एक ही आएगा। इजी चीज़ है। तो ये आपके पास मैं यहाँ octahedral बनाता हूँ, यहाँ मैं आपके पास tetrahedral बनाता हूँ। तो octahedral में आपको पता है दो सेट बन के आते हैं, that is your T two G set और ये आपका ई जी सेट। और tetrahedral में आपके पास दो सेट बन के आते हैं, E set and T two set. Tetrahedral में सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होती है, जिसकी वजह से जो है हम जी नहीं लगाएंगे यहाँ पे, लेकिन octahedral में सेंटर ऑफ सिमेट्री होती है, इसी वजह से ई जी और टी टू जी। octahedral में ई जी की एनर्जी ज़्यादा होती है, इसलिए ई जी जो है वो ऊपर रहेगा। tetrahedral में इनकी लोब्स जो होती है वो लिगेंड से बहुत दूर होती हैं ई सेट की, इसलिए हमारे पास जो है इनकी एनर्जी कम रहती है, ठीक है। तो डी वन एक इलेक्ट्रॉन है, octahedral में भी ऐसे फील होगा, tetrahedral में भी ऐसे फील होगा, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने magnetic moment निकालनी है तो magnetic moment निकालने का एक फार्मूला होता है, magnetic moment is equal to N into N plus two under the root Bohr magneton, ठीक है। तो आप इस फार्मूले के थ्रू जो है वो आप magnetic moment जो है वो किसी भी कम्प्लेक्स की कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, आपके पास बहुत सारे competitive exams में क्वेश्चन जो है इसी बेसिस के ऊपर बन के आते हैं, ठीक है। तो अगर आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर हमारे पास एक ही unpaired electron है, N stands for numberofunpairedelectrons, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन होगा हमारे पास, तो that means one into one plus two under root three, that is one point seven three, that is यहाँ पे अंडर रूट थ्री निकल के आएगा और हमारे पास वन पॉइंट सेवन थ्री जो है बोहर मैग्नेटोन जो है वो आपके पास magnetic moment निकल के आएगी। तो अगर कोई भी कम्प्लेक्स हो लग, होगा जहाँ पे आपके पास डी वन कन्फिग्रेशन होगी, लाइक आपके पास एग्जांपल के तौर के ऊपर जैसे आपके पास टाइटेनियम होता है, आप सभी को पता है, ठीक है, टाइटेनियम अटोमिक नंबर इसका ट्वेंटी टू होता है, ठीक है। तो अगर मैं इसको टाइटेनियम प्लस थ्री लिख दूँ, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन बचेगा इसके पास, that is your D one configuration, ठीक है। अब सिमिलरली अगर मेरे पास डी टू सिस्टम हुआ तो दो unpaired electron आ जाएंगे, octahedral में भी tetrahedral में भी, ठीक है। अब मैं लेता हूँ आपके पास interesting system, that is your D four, ठीक है। तो देखो पहले तो बात करते हैं tetrahedral की। तो tetrahedral में तो आपको पता है कि हमारे पास complexes कैसे रहते हैं, हमेशा हाई स्पिन रहते हैं, ठीक है, लो स्पिन complexes तो बनते नहीं है वहाँ पे। तो that means हमारे पास डी फोर में क्या होगा, वन टू, थर्ड इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, हाई एनर्जी ऑर्बिटल्स में, फोर्थ कहाँ जाएगा, हायर में जाएगा, कहीं पे भी पेयरिंग नहीं होगी। तो unpaired electrons कितने हो जाएंगे tetrahedral में, चार। कॉरेस्पॉन्डिंग, कॉरेस्पॉन्डिंगली आप यहाँ से magneticmoment भी निकाल सकते हैं, ठीक है। magneticmoment कितनी आ जाएगी, four into four plus two under the root, ठीक है, that is your under root twenty four, ठीक है। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ये आपके पास अप्रॉक्सीमेट फाइव के आसपास आ जाएगी, ठीक है, फोर पॉइंट एट सेवन आएगी। तो बोहर मैग्नेटोन इसको आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं इन tetrahedral complexes. अब मैं बात करता हूँ octahedral में। तो अगर मेरा कम्प्लेक्स, अब देखो आपको पता है कि कम्प्लेक्स या तो लो स्पिन होगा या हाई स्पिन होगा, ठीक है। तो अगर मेरा कम्प्लेक्स जो है हाई स्पिन होगा तो डेफिनेटली जैसे tetrahedral में हमारे पास हुआ वैसे ही यहाँ पे होगा, ठीक है। एक दो तीन, चौथा यहाँ जाएगा हाई स्पिन में, चारों के चारों जो है वो unpaired electron होंगे, ठीक है। तो हाई स्पिन में हमारे पास यही आएगी magneticmoment, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ डी फोर octahedral में हमारे पास अगर हाई स्पिन होगा तो नंबर ऑफ unpaired electron कितने हो जाएंगे, फोर, ठीक है। लेकिन अगर लो स्पिन होगा तो लो स्पिन में कितने आएंगे, ठीक है। लो स्पिन में हमारे पास क्या होगा, लो स्पिन का मतलब क्या है, electron crystal field splitting energy जो है टी टू जी और ई जी के बीच में ज़्यादा हो गई। अब इलेक्ट्रॉन ऊपर जाने की बजाय जो है नीचे आके पेयर कर जाएगा, ठीक है। जब पेयर करके तो नंबर ऑफ unpaired electron कम हो गए, कितने कम हो गए, जहाँ आने चार थे अब कितने हो गए, दो रह गए। तो आप यहाँ से easily magnetic moment find out कर सकते हैं। This will come out to be under root eight, ठीक है, अंडर रूट एट आएगी, ऑलमोस्ट टू पॉइंट एट सेवन के अप्रॉक्सीमेट आती है ये आपके पास वैल्यूज़, ठीक है। तो इसी तरह से जो है आपने unpaired electron जो है वो फाइंड आउट करने हैं। देखना आपने क्या है कि आपके पास कम्प्लेक्स जो है वो लो स्पिन है या हाई स्पिन है। तो एग्जाम्पल complexes के साथ ही मैं चलता हूँ। अब कॉन्फ़िगरेशन तो आप इजीली कर ही सकते हो, ठीक है। तो एग्जाम्पल है मेरे पास कोबाल्ट हेक्साफ्लोराइड थ्री नेगेटिव, ठीक है, ये आपके पास कम्प्लेक्स है। तो आपको फाइंड आउट करना है कि this complex is paramagnetic और नॉट, ठीक है। तो पहले तो आपको क्या निकालना है, मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या निकलेगी यहाँ से, छः फ्लोराइड है, टोटल चार्ज है माइनस तीन, so it will be plus three. I hope कि आपको ऑक्सीडेशन स्टेट तो निकालना ही आता होगा सभी को, ठीक है। अगर नहीं आता है तो आप मुझे बता सकते हैं, आ, मैं आपको सिखा दूंगा किस तरह से बनाते हैं हम ऑक्सीडेशन स्टेट्स, ठीक है, किस तरह से निकालते हैं। तो कोबाल्ट थ्री, ठीक है। अब कोबाल्ट जो होता है ना हमारे पास, this is D seven S two, ठीक है, this is D seven S two system होता है हमारे पास ये, ठीक है, एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब कोबाल्ट प्लस थ्री में है, दो इलेक्ट्रॉन एस से निकलेंगे, तीसरा कहाँ से निकलेगा, तीसरा निकलेगा डी से, ठीक है, तो it will be D six system, ठीक है। अब फ्लोराइड जो होता है ना हमारे पास, ये होता है आपके पास वीक फील्ड, ठीक है, ये वीक फील्ड लिगेंड है, तो वीक फील्ड लिगेंड है इसका मतलब पेयरिंग नहीं करेगा, ठीक है। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज आपने ध्यान में रखनी है, ठीक है, जो आपकी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है उसको आपने बिल्कुल माइंड में बिठा के चलना है कि आपके पास कौन से लिगेंड जो है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, कौन से लिगेंड आपके वीक फील्ड लिगेंड है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप बिल्कुल माइंड में बिठा के चलें। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ अभी तक मैंने आपको शायद वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अंदर जो है उसका हल्का सा रिव्यू दिया था, लेकिन अभी आपका जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा that is कि कौन से फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर आपके पास क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग जो है वो डिपेंड करती है, वहाँ पे मैं आपको स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के बारे में डिटेल से बताऊँगा, वहाँ पे कौन कौन से लिगेंड्स हैं उनके बारे में आपको डिटेल से बताऊँगा, वहाँ पे आपको ज़्यादा बेटर क्लियर हो जाएगा कि कौन से हमारे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड्स होते हैं, कौन से हमारे वीक फील्ड लिगेंड होते हैं, ठीक है, कौन पेयरिंग करेगा कौन नहीं करेगा। तो फिलहाल के लिए आपको जो बेसिक यहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कुछ एक। तो फ्लोराइड आपके पास किस तरह का लिगेंड है, वीक फील्ड लिगेंड है, तो मतलब पेयरिंग नहीं करेगा, तो कॉम्प्लेक्स कैसा होगा, complex will be high spin complex, ठीक है। हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या है, पेयरिंग नहीं होगी, ठीक है। This is E G and this is T two G, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, तो Numberofunpairedelectrons करो काउंट कितने हो गए, one two three and four, ठीक है। लगा पता किस तरह से हमने निकालना है कि unpaired electron, तो ये सिस्टम, ये मेथड है हमारे पास, इस तरह से हम unpaired electrons को फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कौन सा लिगेंड वीक फील्ड है, कौन सा लिगेंड आपका स्ट्रॉन्ग फील्ड है। इसको मैं आपके पास स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के अंदर जो है वो पूरी सीरीज़ जो है वहाँ से मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। कुछ एक ट्रिक्स भी बताऊँगा उसको आपको, ताकि आप उस सीरीज़ को जो है वो ईजिली याद रख सकें, ठीक है। तो अब नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास कोबाल्ट हेक्सामाइन, ठीक है, और ऑक्सीडेशन स्टेट मेंशन की है मैंने यहाँ पे प्लस थ्री, ठीक है, cobalt plus three, plus three means D six, ठीक है। एक मैं यहाँ लिख रहा हूँ आपका cobalt amine in plus two, जब प्लस टू होगी तो डी सेवन होगी, ठीक है, मतलब कोबाल्ट जो है यहाँ पे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है। यहाँ पे आपका कोबाल्ट प्लस थ्री में है, यहाँ पे आपका कोबाल्ट प्लस टू में है, ठीक है। तो this is D six system, this is D seven system, ठीक है। तो ये जो सिस्टम होता है डी सिक्स वाला, this is your, this form your low spin complex, it is your low spin complex and this is your high spin complex, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कोबाल्ट मेटल सेम है, लीगेंड भी सेम ही है। ठीक है, तो आपको डाउट होगा कि यहाँ पे अमोनिया पेयरिंग कर रहा है, इधर पेयरिंग नहीं कर रहा है। ठीक है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? शायद मैंने आपको ये टॉपिक जो है ड्यूरिंग बैलेंस बॉन्ड थ्योरी भी मैंने आपको ये क्वेश्चन किया था शायद मेरे ख्याल से। ठीक है, कि हमारे पास ऐसा क्यों होता है। This is your T two G, this is your E G, this is your E G and this is your T two G. ठीक है, तो ये जो आंसर है ना, अब आप, अब आप इस आंसर को जो है आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, आप इन दोनों की crystal field stabilization energy compare करो। ठीक है, अगर मान लो कि मेरे पास कम्प्लेक्स को, कोबाल्ट थ्री रहता, ठीक है, अगर मेरे पास हाई स्पिन कम्प्लेक्स बनता तो आप उसकी C F S C value find out करो कितनी निकलेगी। ठीक है, octahedral के अंदर। और जब मेरे पास ये लो स्पिन कम्प्लेक्स बनेगा तो इसकी C F S C value निकाल लो, क्योंकि ये आपके पास अमोनिया जो है वो मॉडरेट लीगेंड है हमारा। ठीक है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि आपके पास ये बहुत ही ज़्यादा वीक फील्ड लीगेंड है, ये इन बिटवीन आता है हमारे पास, मॉडरेट है। ठीक है, तो अब इस कम्प्लेक्स के अंदर हमारे पास कोबाल्ट थ्री में हाई स्पिन में और लो स्पिन में इसकी C F S C value निकाल लो और उसको कंपेयर करो। ठीक है, और मुझे कमेंट करके बताओ along with your university roll numbers कि कोबाल्ट थ्री जो है why this complex is low spin, why no why not this complex is high spin. ठीक है, क्यों ये कम्प्लेक्स हाई स्पिन नहीं है, क्यों ये कम्प्लेक्स आपका लो स्पिन ही होता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आप आंसर मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है हमारे पास। ठीक है, तो चलो इलेक्ट्रॉन्स फिल करते हैं। डी सिक्स सिस्टम, मैंने आपको कहा लो स्पिन होगा तो छः के छः इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो पेयर अप हो जाएंगे। तो कितने unpaired electron आ गए यहाँ पे, unpaired electrons इस सिस्टम के अंदर हो गए ज़ीरो, कोई unpaired electron नहीं बचा आपका यहाँ से। ठीक है, क्लियर है, सारे के सारे पेयर्ड हो चुके हैं, कोई भी अनपेयर्ड नहीं बचा। और जब हाई स्पिन होगा one two three, D seven system है फोर फाइव, ठीक है, पांचों के पांचों भर दिए। अब आना आपने दोबारा से नीचे सिक्स एंड your seven. ठीक है, करो कितने कैलकुलेट बच, कितने unpaired बचे, वन टू एंड थ्री, तीन unpaired electron है। ठीक है, तो इस मेथड के थ्रू जो है आप आसानी से unpaired electron जो है वो फाइंड आउट कर सकते हो इन डिफरेंट सिस्टम्स। ठीक है, तो बॉस करना कुछ नहीं है, दिमाग में बिठा लो बात। करना क्या है आप लोगों ने, सबसे पहले लीगेंड को आइडेंटिफाई करना है, is it strong field ligand और is it weak field ligand. ठीक है, हैलाइड्स यूजुअली आपके वीक फील्ड लीगेंड रहते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लीगेंड होते हैं हमारे पास लिगेंड्स लाइक कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, नाइट्रोसिल, साइनाइड, ये जो होते हैं ना हमारे पास, ये आपके स्ट्रॉन्ग फील्ड लीगेंड होते हैं। और वीक फील्ड में जैसे मैंने आपको कहा, ठीक है, आयोडाइड हो गया हमारा, ब्रोमाइड, हैलाइड्स जो होते हैं आपके पास, क्लोराइड, फ्लोराइड्स, ये आपके वीक फील्ड लीगेंड होते हैं। और इनके बीच में आते हैं आपके पास लाइक वाटर, हमारा हाइड्रोक्सो ग्रुप, अमोनिया हमारे पास। ठीक है, ये मॉडरेट टाइप ऑफ लिगेंड्स होते हैं हमारे पास ये। तो अमोनिया जो है it is a very good moderate ligand. ये आपके पास जैसे इस कम्प्लेक्स में आपने देखा ही है, यहाँ पे ये strong high low spin complex बना रहा है, यहाँ पे ये आपके पास हाई स्पिन कम्प्लेक्स बना रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है कि अमोनिया में थोड़ा सा ऐसा रहता है हमारे पास, water is your weak field ligand, ठीक है। तो इस चीज़ को तो हम स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ के अंदर स्टडी करेंगे, वहाँ से मैं आपको ये जो डाउट रहेगा आपका आ, वो आपका दूर हो जाएगा कि कौन से स्ट्रॉन्ग है कौन से वीक हैं, ठीक है। तो फिलहाल के लिए तो आपके लिए क्वेश्चन यही है कि why cobalt three complex is low spin in nature, ठीक है, why not this complex is high spin. तो मैंने आपको रीज़न ऑलरेडी एक बता चुका हूँ मैं, आप C F S C value compare करो हाई स्पिन में भी और लो स्पिन में, वहाँ से आपको इसका आंसर जो है डेफिनेटली मिल जाएगा, ठीक है। कमेंट करके मुझे बताओ कि आपने यहाँ से क्या सीखा, ठीक है। So thank you very much.